वाह कितना बढ़िया दिख रहा है ना। lunch में ये रेडी हुआ वेजिटेबल fried rice और उसके साथ ही आलू का सब्ज़ी। और इसलिए मैं ये आपको दिखा रही हूँ क्योंकि ये बनाई है Shivani, भाई की बेटी। घर में रहते रहते बच्चे बहुत कुछ सीख गए। और इसका वेजिटेबल्स भी वो खुद काटी है और उसको बनाई भी खुद है। लेकिन वो कुछ राइस को पहले बना के फिर उसके बाद उसको बनाना चाहती थी, लेकिन वो हो नहीं पाया क्योंकि टाइम हो गया था, राइस बनेगा और ठंडा होगा, उसके बाद फिर वेजिटेबल्स को फ्राइड करके उसके ऊपर देगी। तो उसके लिए हम लोग बोले उसको कि नहीं तुम प्रेशर कुकर में ही डायरेक्ट बनाओ, उस हिसाब से वो वेजिटेबल्स को थोड़ा सा छोटा छोटा काटी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नंदिनी, आप सबको वेलकम करती हूँ आज का फ्रेश और नया एपिसोड में। पहले हम लोग बच्चों को बोलते थे कि तुम लोग मोबाइल मत पकड़ो, लेकिन अभी का टाइम ऐसा हो गया है कि बच्चों को मोबाइल थमा के देना पड़ता है, पकड़ाना पड़ता है पढ़ाई के लिए, और वो भी करते करते बच्चे बोर हो जाते हैं। तो उसके लिए उसका आज मेरे भाई का बेटी Shivani का आज मन हुआ कि आज वो lunch में कुछ बनाएगी, और उस हिसाब से वो ये वेजिटेबल्स खुद काटी है, प्याज उसमें गरम मसाला डाल के, राइस प्रेशर कुकर में घी डाल के उसमें सारा कुछ वेजिटेबल्स को सौते कर रही है, और मैं उसको वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें मिल्क मेकर डाली है और ये कॉर्न डाली है, सारा कुछ वेजिटेबल्स जो भी था हमारे पास वो सब डाल के वो आज बना रही है। और मैं उसको बोली कि मैं तेरा आज वीडियो बनाती हूँ और यूट्यूब में छोड़ूंगी, तो थोड़ा सा खुश हो गई। बच्ची है आखिर, <laughs> अच्छा लगता है बच्चों को भी, पढ़ पढ़ के भी बोर हो गए, कितना भी पढ़ाई करेंगे, फ्रेंड्स लोगों से मिलना भी नहीं हो रहा है, घर में ही बैठे बैठे बोर हो गए हैं बच्चे। तो ठीक है चलो बनाओ। और ये सारा कुछ वेजिटेबल्स काट के उसमें हम डाल रहे हैं, उसको मैं साइड में हेल्प भी कर रही हूँ। ये राइस को पहले हम धो के रखे थे, छान के, पानी नहीं है इसमें, तो ये वेजिटेबल्स के साथ थोड़ा सा हम इसको सौते करेंगे, ठीक है। तो सारा कुछ वही कर रही है, वेजिटेबल्स भी सारा उसी ने काटा है, तो छोटा थोड़ा सा छोटा छोटा काटी है वो, क्योंकि वो पहले राइस बना के उसके ऊपर वो फ्राई करके देना चाहती थी, लेकिन टाइम कम है तो हम लोग बोले उसको कि तुम ऐसे ही प्रेशर कुकर में ही डायरेक्ट बना लो। बहुत ही अच्छा बनाई थी, लेकिन बहुत ही बढ़िया बनाई थी। और पनीर भी छोटा छोटा काट ली है, तो पनीर को हम अलग से फ्राई करके ऊपर से डालेंगे, क्योंकि पनीर इसके अंदर डाल देंगे तो फिर वो मिक्स हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि पनीर डाला है। तो ये राइस को हम थोड़ा सा उसको फ्राई करेगी वो, और उसमें हम डाले हैं लाल मिर्च कलर के लिए, थोड़ा सा तीखा बनाने के लिए कल रेड चिली पाउडर, और उसमें शाही बिरयानी मसाला।
पैकेट वाला मिलता है तो वो डाली है और उसको मिक्स करके हम उसमें डालेंगे पानी। प्रेशर कुकर में बनाने से थोड़ा सा इजी हो जाता है, जल्दी होता है भी। और इसमें हम पानी डालेंगे डबल डबल पानी डालेंगे और हाफ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा थ्री फोर्थ कप पानी हम उसमें एक्स्ट्रा डाले हैं क्योंकि इसमें मिल मेकर है और थोड़ा सा वेजिटेबल्स है जो कि पानी एक्स्ट्रा सोक करेगा। उसके लिए इसमें थोड़ा सा थ्री फोर्थ कप पानी एक्स्ट्रा डाले हैं। और इसमें नमक आ, सब टेस्ट करेंगे और इसको प्रेशर कुकर बंद करके इसको रेडी कर देंगे। Shivani के लिए तो एक लाइक बनता है आज वीडियो में और एक छोटा कमेंट, तो उसका इंतज़ार रहेगा मुझे कमेंट का और लाइक का। सब्सक्राइब भी करिए मेरा नया एपिसोड देखने के लिए हर रोज़ का।
इसके साथ बना था chana Dal का, जैसे थोड़ा सा थिक वाला रहता है ना, chana Dal को बनाते हैं, फ्राइड chana Dal, वो बना था और उसके साथ pyaj वाला raita और उसके साथ एक आलू का फ्राई की थी, वो भी Shivani बनाई है। तो वो देखते हैं वो कैसे बनाई है। इसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ के बाकी सब टेस्ट करके हम इसमें प्रेशर कुकर रख देंगे, प्रेशर कुकर उसका ढक्कन लगा देंगे और उसको पका लेंगे। और ये आलू, आलू को भी ऐसे काट के, भाभी काट के दी है उसको, और उसको छिलका सहित काटा है और बॉईल करके नमक वाला पानी में छान के उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर मिक्स करके रखी है। और ये वाला घोल बना है कॉर्नफ्लोर, मैदा, नमक और लाल मिर्च का ये पेस्ट बनाई के उसमें डिप करके उसको फ्राई करेगी। बोले ठीक है चलो, उसका पसंद से आज वो बनाई है। ऐसे ऐसे करके आ, वो मेरे को लग रहा है कि अच्छा खाना बनाने लग जाएगी, आगे सीख जाएगी। तो मुझे लग अच्छा लगा उसका, क्योंकि टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया था उस दिन का खाना, lunch का हमारा। तो मैं जिस दिन का बनता है तो उसी दिन अगर नहीं पोस्ट कर पाती हूँ तो फिर मैं उसको नेक्स्ट डे या उसके नेक्स्ट डे भी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। लेकिन मुझे अच्छा लगता है मैं आप लोगों से जो भी बनता है घर में शेयर करती हूँ। सबके घर के बनाने का स्टाइल अलग है, कई तरह से खाना बनता है, कई तरह का किचन में सबका टेस्ट अलग रहता है। तो हमारे यहाँ जैसे हम बनाते हैं मैं उसी को ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और अच्छा लगता है मुझे आप लोगों के साथ शेयर करने में। इसको थोड़ा सा हल्का इसमें अच्छा से करके फ्राई कर लेंगे और उसको सर्व करेंगे। देखिए ऐसे गोल्डन कलर उसको फ्राई कर लेते हैं। बहुत बढ़िया बना था। इसके ऊपर हम चाट मसाला और ब्लैक सॉल्ट स्प्रिंकल कर देंगे, बहुत ही बढ़िया लगेगा। और rice भी हमारा उधर हो गया है। एक सीटी के बाद थोड़े पाँच मिनट और उसको रखे हम प्रेशर कुकर के अंदर। सीटी जाने के बाद, प्रेशर जाने के बाद उसको खोले हम और ये बहुत बढ़िया, बहुत ही tasty बना है।
आपको कैसा लगा ज़रूर बताना, हो सके तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मेरा हर रोज़ का नया वीडियो, नया एपिसोड मैं डालती हूँ। जो भी बनता है घर में मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ और मैं, मुझे अच्छा लगता है आप लोग मेरे फैमिली में जुड़ रहे हैं, आप लोग मेरे साथ हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। उसके लिए थैंक यू और बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूँगी मैं कल एक नया और फ्रेश एपिसोड में। Thank you.